Hello friend, Sociology with Dhruv Dixit channel में मैं ध्रुवकांत दीक्षित आपका अभिनंदन करता हूँ। आज आपके साथ मैं एक सामान्य चर्चा करूँगा। आज़ादी का अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद हुआ था, 75 साल हो रहे हैं, लेकिन अभी भी हमारे जो की पैरामीटर्स होते हैं, सामाजिक समानता, लैंगिक महत्व, शिक्षा, आर्थिक ग्रोथ, वृद्धि, शैक्षणिक वृद्धि, आर्थिक वृद्धि, लैंगिक प्रायोरिटी, सामाजिक समानता, सोशल इक्वलिटी, इन सभी के मामले में ये जो की पैरामीटर्स हैं किसी भी राष्ट्र के लिए, किसी भी राष्ट्र के विकास के लिए, इन सबसे हम काफ़ी पीछे हैं। आपको थोड़ा पीछे ले जाता हूँ। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद हुआ था। 14 अगस्त 1947 को देश के पहले प्रधानमंत्री जो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, उन्होंने कहा था, आज पूरा विश्व सो रहा है और भारत जाग रहा है जीवन और आज़ादी के लिए। ये वर्ड थे पंडित जवाहरलाल नेहरू के। और मुझे लगता है कि 75 साल की आज़ादी के बाद भी देश का जनमानस जो है अभी भी जीवन और आज़ादी के लिए जाग रहा है। वहीं एक और शख्सियत है भारत की, उन्होंने अपने अंतिम उद्बोधन में कहा था 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भीमराव अंबेडकर जी ने कहा था कि भारत के लिए राजनीतिक स्वतंत्रता एक बहुत बड़ी चुनौती है, बहुत बड़ा चैलेंज है पॉलिटिकल फ्रीडम। और फिर हम सभी जानते हैं 26 जनवरी 1950 को देश में स्वतंत्र भारत में भारत में संविधान लागू हुआ भारत का, जिसमें समानता, सामाजिक आर्थिक समानता की बात की गई। बहुत से प्रावधान हैं, बहुत से अनुच्छेद हैं, बहुत सी धाराएँ हैं जिसके तहत देश में प्रयास किया गया कि देश के हर नागरिक को सामाजिक आर्थिक रूप से समानता प्राप्त हो, उसको स्वतंत्रता प्राप्त हो। लेकिन अभी 15 अगस्त हम मनाए हैं और हम देख रहे हैं कि देश में अभी भी देश आर्थिक सामाजिक वृद्धि के साथ साथ सामाजिक समानता, सामाजिक भेदभाव, इन सभी में कहीं खो सा गया है। हमारे यहाँ अंबेडकर ने एक सिद्धांत लागू किया था उस वक्त संविधान के साथ साथ राजनीतिक सिद्धांत कि एक व्यक्ति एक वोट और एक मूल, one man one vote one value, ये सिद्धांत था। लेकिन 75 साल में ऐसा क्या हुआ कि हम इस आदर्श वाक्य को अंबेडकर के पारित नहीं कर पाए। One man वन वोट वन वैल्यू। आपको कुछ मुद्दे मैं बताता हूँ जिस पे चर्चा करूँगा कि उससे आपको स्पष्ट होगा कि वास्तव में हम कहाँ पे हैं 75 साल के अमृत महोत्सव में। अंबेडकर का जो कथन था, एक व्यक्ति एक वोट और एक मूल्य, इसमें एक बहुत बड़ा गैप है। एक व्यक्ति एक वोट और एक मूल्य, इसको अगर अपन देखें, कुछ पैरामीटर्स पे अगर अपन का अध्ययन करते हैं तो इसमें काफ़ी गैप मिलता है। 15 अगस्त 2021 के Times of India Mumbai edition में रोशन किशोर ने इसको बहुत अच्छे तरीके से विश्लेषित किया है। उसी के आधार पे मैं आपके साथ कुछ बातें करूँगा। एक एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म है, एडीआर, इसका भी अध्ययन हुआ है 2021 का। उसने एक बहुत बढ़िया बात की, मेरे सामने पेपर है उसी से मैं बता रहा हूँ। उन्होंने जो कहा कि 2019 की जो हमारी लोकसभा है, 2019 की लोकसभा में 542 सीट में दो हज़ार दो सौ छियासठ एमपीज का उन्होंने अध्ययन किया। उन्होंने बताया कि देखिए, जो हमारी 2019 की लोकसभा है उसमें जितने सांसद चुन के आए हैं, 542 सीट्स के लिए दो सौ छियासठ जो सांसद हैं, एमपीज हैं लोकसभा में, उनकी अगर वैल्यू की जाए तो बीस twenty point nine three nine three करोड़ की है। 2019 में 21% हमारे यहाँ करोड़पति जीते हैं। ये उनने स्टैटिक्स दिया है, कुछ आंकड़े दिए हैं, इसको मैं आपके सामने शेयर करता हूँ। शुरुआत करता हूँ कितने, 10 लाख से कम की संपत्ति वाले 2699, 10 लाख से कम की आय वाले या संपत्ति के मालिक जो हैं 2699 लोगों ने चुनाव लड़ा, जिसमें से सिर्फ 9 लोग जीते, परसेंटेज वाइज 0.3%। 10 लाख से 50 लाख की संपत्ति के मालिक जो थे चुनाव लड़ने वाले दो हजार उनहत्तर, two two zero six nine, दो हजार उनहत्तर, जिसमें से 27 लोग जीते, जिनका परसेंटेज है 1.3%। देखिए, 10 लाख से कम वाले जीतने वाले हैं मात्र 0.3%, और 10 लाख से 50 लाख की संपत्ति वाले जो हैं वो जीतने वाले हैं 1.3%। ये आप देखिए समानता। फिर एक आंकड़ा है 50 लाख से 2 करोड़, जिनकी संपत्ति जो मालिक हैं 50 लाख से, जिन्होंने घोषित की थी, डेटा है 50 लाख से 2 करोड़ की, वो चुनाव लड़ने वाले थे एक हजार छह सौ एक, one thousand six hundred one, जिसमें से जीतने वाले थे विनिंग कैंडिडेट थे 112। देखिए परसेंटेज वाइज बढ़ता जा रहा है, जैसे जैसे आय बढ़ रही है वैसे वैसे जीतने वाले सांसदों की संख्या में वृद्धि हो रही है। कम आय में कम जीतने वाले, ज्यादा आय में ज्यादा जीतने वाले। 1601 में से 112 कैंडिडेट जीते हैं जिनकी संपत्ति 50 लाख से 2 करोड़ के बीच में थी। इनका परसेंटेज है सात परसेंट, सेवन परसेंट।
एक और आंकड़ा देखिए, दो करोड़ से पाँच करोड़। जिन सांसदों ने अपनी या जो प्रत्या सांसद प्रत्याशियों ने अपनी आय बताई कि मेरी आय जो है चल अचल संपत्ति दो करोड़ से पाँच करोड़ के बीच में है, ऐसे लोग थे 678। यहाँ लड़ने वालों की संख्या कम हुई है, दस लाख से कम में लड़ने वाले प्रत्याशी थे दो हज़ार छह सौ निन्यानवे, और जब दो करोड़ से पाँच करोड़ की बात आई तो लड़ने वाले बच गए आपके छह सौ अठहत्तर, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी एट, जिसमें से जीतने वाले 125 हैं। ये एक रोचक तथ्य है कि जब कम आमदनी थी, आय के मालिक थे दस लाख से कम वाले, उसमें लड़ने वाले थे दो हज़ार छह सौ निन्यानवे, two thousand six hundred ninety nine, और विनिंग कैंडिडेट नौ थे जिनका परसेंटेज पॉइंट थ्री परसेंट था। लेकिन जब दो करोड़ से पाँच करोड़ की जब बात होती है तो पार्टिसिपेंट करने वाले चुनाव में अभ्यर्थी जो थे छह सौ अठहत्तर थे, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी एट, लेकिन विनिंग कैंडिडेट हो गए देखिए एक सौ पच्चीस, जिनका परसेंटेज है 18.4%। एक और आंकड़ा है अंतिम, पाँच करोड़ और उससे अधिक की संपदा वाले उन प्रत्याशियों ने जिन्होंने बताया कि मेरी चल अचल संपत्ति पाँच करोड़ से अधिक है, ऐसे चुनाव लड़ने वाले थे आठ सौ तिरासी, एट हंड्रेड एट्टी थ्री। और इसमें सबसे रोचक तथ्य है कि ये जीतने वाले हैं 266, दो सौ छियासठ लोग चुनाव जीते हैं। टोटल परसेंटेज है 30.1%। ये गैप बता रहा है, बताइए मैंने आपसे जो बात की थी ना कि हमारे यहाँ जो <clears throat> सामाजिक विकास के पैरामीटर्स हैं, की पैरामीटर कि सोशल इक्वालिटी होना चाहिए, जेंडर पैरिटी होनी चाहिए, एजुकेशन इकोनॉमिक ग्रोथ होना चाहिए, ये कहाँ है? 2019 के आंकड़े हैं कि 10 लाख से कम की चुनाव लड़ने वाले जो हैं संख्या अधिक है, लेकिन जीतने वाले मात्र पॉइंट तीन परसेंट है, एक परसेंट भी नहीं, पॉइंट तीन परसेंट पे आ रहा है। और जिनके पास पैसा है पाँच करोड़ से अधिक की संपदा के मालिक हैं जो, वो जीतने वाले तीस दशमलव एक परसेंट। मतलब टोटल हमारी लोकसभा में दो सौ छियासठ एमपी ऐसे हैं जो कि पाँच करोड़ से अधिक की आय के स्वामी हैं। पाँच सौ बयालीस में से पाँच दो सौ छियासठ, ये थर्टी परसेंट जीते हैं। अब ये कहाँ आपको बता रहा है, किस पैमाने पर रख रहा है, ये एडीआर की सर्वे है और उसने एक रोचक तथ्य दिया। वास्तव में हम कह सकते हैं कि आज़ादी के 75 साल जो हम मना रहे हैं अमृत महोत्सव, देश में अभी भी सामाजिक आर्थिक समानता नहीं है, असमानता व्याप्त है। अब एक और पैरामीटर्स पे अपन बात करते हैं। ये तो सांसदों की बात हुई कि आर्थिक रूप से देखिए, आर्थिक जिसके पास जितना पैसा है, ये साफ बताता है कि धन बल जो है चुनाव में एक अहम भूमिका निभाता है। जिसके पास पैसा होता है वो चुनाव जीतता है, जिसके पास पैसा नहीं होता वो चुनाव नहीं जीतता। आइडियोलॉजी, पार्टी लेवल कहीं मायने नहीं रखता। इस समय किसी पार्टी की बात नहीं कर रहे, दो सौ छियासठ सभी पार्टियों के इसमें सांसद हैं। अब एक और देखिए, अपन ने पॉलिटिकल इक्वालिटी की बात करें, राजनीतिक समानता की बात करें अगर हम, तो 1932 में महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच में एक पूना पैक्ट हुआ था। 1932 में पूना पैक्ट के नाम से जाना जाता है, पॉलिटिकल साइंस के विद्यार्थी अच्छे से जानते हैं। पूना पैक्ट में महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच में एक बात हुई थी। उन्होंने कहा था कि चुनाव में लोकसभा, विधानसभा जो हमारे एमपीज होते हैं, इसमें आरक्षण रखा जाए। उन्होंने कहा था एमपीज वगैरह के एस सी एस टी के लिए आरक्षण रखा जाए। बाद में जब ओबीसी आया तो ओबीसी को भी आरक्षण मिलने लगा। यहाँ पे आपको साथ में स्टेटिस्टिक्स की बात करूँगा, जैसे अभी सांसदों की बात की, वैसे ये टाइम्स ऑफ इंडिया ने मुंबई एडिशन ने दिया है। ये उन्नीस सौ बासठ से ने लिया डेटा। उन्नीस सौ बासठ में अपर कास्ट के जो थे लोकसभा में कम्युनिटी वाइज जो परसेंटेज है लोकसभा का, उन्नीस सौ बासठ में जो था आपका अपर कास्ट, अपर क्लासेस वालों का 36.2% था। इनका परसेंटेज था 36.2%, जो धीरे धीरे शनै शनै घटते हुए 2019 में 28.7% आया। थोड़ा डिक्रीज हुआ, छत्तीस दशमलव दो में से अट्ठाईस दशमलव सात, उन्नीस सौ बासठ से 2019 के सफर में। अदर कास्ट, इसमें एस सी एस टी वगैरह नहीं लिया, उन्होंने सबको मिला के करा, अदर बैकवर्ड क्लास और इंटरमीडिएट कास्ट उनको जोड़ा है। तो वो कह रहे हैं कि उन्नीस सौ बासठ में इनका परसेंट था 14.2, चौदह दशमलव दो, जो 2019 में आके 36.1%, ये रिवर्स हो गया मामला। 36.2% अपर कास्ट के थे, जो घट के यहाँ पे 2019 में अपर कास्ट जो है घट गई है, वो 28.7 आ गई है। अदर बैकवर्ड क्लासेस जो थी जिसमें इंटरमीडिएट कास्ट थी वो 14.2 से बढ़ के 36.1% है। ये भी एक देखिए पॉलिटिकल जो है गैप, आप कह रहे हैं ना S C S T O B C general के बीच में देखिए पॉलिटिकल इक्वालिटी भी अक्रॉस सोशल ग्रुप हम नहीं प्राप्त कर पाए। जो पॉलिटिकल इक्वालिटी है, राजनीतिक समानता है, सामाजिक वर्ग के हिसाब से हम उसको प्राप्त नहीं कर पाए। अब एक और चीज पे आप अपने तीसरे बिंदु पे जीडीपी की बहुत बात होती है, जीडीपी की बात बहुत होती है जो कि एक अहम मुद्दा है। इससे भी हम भारत की अगर हम बात करें तो 15 अगस्त 1947 से लेके आज तक के मामले में अगर हम देखें तो बहुत हमने ज़्यादा ग्रोथ नहीं करी।
एक सी ए सी ए जी आर ने जीडीपी की रिपोर्ट दी है परसेंटेज वाइज, उन्होंने प्रस्तुत की है कि क्या है ग्रोथ जो डेवलपमेंट की बात है कि इसमें प्रोवाइड करती है, फूड है, पॉपुलेशन है। वैसे तो देखा जाए एक हम अपनी पीठ थपथपा सकते हैं कि आज की डेट में India six largest economy in the world है। जीडीपी के टर्म्स में भारत जो है छठवां सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश है, छठवां। लेकिन भारत की क्या हालात हैं, जीडीपी को ज़्यादा नहीं, इकोनॉमिक्स वाले बहुत अच्छे से जानते हैं। और जीडीपी का हर जो वित्त मंत्री होता है अपने भाषण में जब बजट पेश करता है, चर्चा करता है, वो जीडीपी से उतार चढ़ाव होता है। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ बासठ के डिकेड में, 1951 से 1962 के डिकेड में हमारी जीडीपी थी 4.2 परसेंट। आज़ादी की शुरुआत थी तो शुरू में 4.2 परसेंट थी। अब 10 साल के डिकेड में आपने देखा 4.2 परसेंट, फिर 1961 से 1971-72 के डिकेड में देखें तो ये घट के 3.8 आ गई। इसके लिए हम ये कह सकते हैं कि इस बीच में दो युद्ध भारत ने लड़े थे, दो नहीं तीसरा भी, क्योंकि 72 की बात कर रहे हैं तो बासठ का युद्ध, पैंसठ का युद्ध और इकहत्तर का युद्ध। तो नेचुरल हमारी जीडीपी तो घटना थी 4.2 से 3.8 पर, बहुत ज़्यादा नहीं घटी। फिर 1971-72 से 1981-82 के डिकेट में हम देखे थे 10 साल के दशक में, इस इस बीच में हमने इमरजेंसी भी झेली, 3.8 से 3.4, मात्र दशमलव चार परसेंट जीडीपी में गिरावट आई है, तो थोड़ा स्थिर थी। फिर 1981-82 से 1991-92 जीडीपी में ग्रोथ हुई 3.4 से बढ़ के 5 परसेंट हो गई, जो कि हमारे 1951-52 से 1961-62 वाले डिकेड से भी ज़्यादा हो गई, तब हमारी थी 4.2। अब के बाद वाला दौर देखें, आर्थिक नीतियां लागू हो गई थी, न्यू इकोनॉमिक्स पॉलिसी आ गई थी 1991-92। तो हम 1991-92 से 2001-2 के डिकेड में देखें, न्यू इकोनॉमिक्स पॉलिसी आई थी, ग्लोबलाइजेशन आया था और आपके व्यापारीकरण, उदारीकरण, ये सारी एलपीजी लागू हुई थी। इसमें जीडीपी बढ़ के छः हुई, सिक्स परसेंट, पाँच से बढ़ के एक परसेंट का इजाफा। फिर एक दौर आया 2001 दो से लेके 2011-12, इसमें घोटाले बहुत हुई, चर्चा बहुत हुई, खूब पेपरबाजी हुई, मीडिया में खूब चला, कहा गया कि ये भारत का सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी डिकेड है। फिर कुछ भी कहो, लेकिन 2001-2 से 2011-12 के बीच में हमारी एक जीडीपी जो है 7.7 परसेंट सबसे अधिक थी, जिसके लिए आप देख सकते हैं कि हमारे यहाँ जीडीपी बढ़े। लेकिन फिर 2011-12 से आज 2021-22 के जो आंकड़े हैं वो बता रहे हैं 5.4।
हम काफ़ी नीचे आ गए हैं। हालाँकि इस दौर में हमारे यहाँ अभी जो है कोविड नाइन्टीन का भी एक असर है। कोविड नाइन्टीन ने भी पूरे वर्ल्ड की जीडीपी को चौपट किया है, उसमें भारत भी बच नहीं सका, लेकिन फिर भी 5.4 की उसमें है। अब देखिए छठवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में है भारत। अब एक तीसरा मुद्दा हम आते हैं जो एजुकेशन के मामले में अगर हम देखें, शैक्षणिक असमानता और समानता की बात अगर हम करते हैं तो उसमें भी विषमताएँ बहुत हैं। सोशल ग्रुप में हम देखते हैं सामाजिक वर्ग के हिसाब से भारत में चूँकि जाति का बहुत महत्व है, सोशल ग्रुप हमारे यहाँ चार है, S C, S T, O B C और अदर्स। अदर्स में आपके जनरल कास्ट बाकी आ जाते हैं, S C, S T, O B C. कुछ हम एजुकेशन के हिसाब से शैक्षणिक डिग्रियों के बाद से शैक्षणिक फैकल्टीज की बात करते हैं तो मास्टर ऑफ आर्ट्स जो कि आर्ट्स फैकल्टी है, कला संकाय है, M A, master of science M S C, master of technology, master of business administration, master of computer application, doctor of medicine. ये पाँच छः कैटेगरी पीजी की हमने ली है। पीजी का जो सर्वे है उसमें हम बताते हैं। ये sources all India survey on higher education 2019-20 के अखिल भारतीय उच्च शिक्षा संस्थान है ना, उसके सर्वे की रिपोर्ट है उन्नीस से दो हज़ार उन्नीस बीस की, जिसमें मास्टर डिग्रीज का परसेंटेज बताया है। तो मास्टर ऑफ आर्ट्स में सोशल ग्रुप में एससी जो है, शेड्यूल कास्ट जो है, उसका परसेंटेज है 1.22 और एसटी का सबसे ज़्यादा है 1.51 परसेंट। फिर अब घट जाता है, ओबीसी घट जाती है, ओबीसी है 0.98 परसेंट और अदर्स जो है वो 0.9 परसेंट। ये मास्टर ऑफ आर्ट्स में। अब मास्टर ऑफ साइंस में हम जब आते हैं तो मास्टर ऑफ साइंस में देखेंगे तो एससी का परसेंटेज मास्टर ऑफ आर्ट्स की तुलना में घटता है, ये आ जाता है यहाँ पे घट के 0.91 परसेंट आ जाता है और एसटी का और घट के 0.84 आता है। आपके ओबीसी का 1.19, वहाँ 1.5 बनता, 1.19 होता है। और जो आपके साइंस में आप देखिए ग्रोथ बढ़ रही है, मास्टर ऑफ आर्ट्स एमए में others category general category 0.9 percent थी, जो बढ़ के 0.91 परसेंट हो गई। मास्टर ऑफ टेक्नोलॉजी की बात करें, मास्टर ऑफ टेक्नोलॉजी में जो सोशल ग्रुप है एससी का परसेंटेज घटता है 0.91, जो था मास्टर ऑफ साइंस और टेक्नोलॉजी सेम है, लेकिन मास्टर ऑफ आर्ट्स से कम गया। एसटी में बहुत ज़्यादा गिरावट आई, 0.6 परसेंट आ गया। मास्टर ऑफ आर्ट्स में एसटी वाले 1.5 बनते, अब देखिए मास्टर ऑफ टेक्नोलॉजी में 0.6 हो गए। इंजीनियरिंग वगैरह की बात है। ओबीसी में बढ़ा है, 0.89 परसेंट हुआ है और जनरल या अदर कैटेगरी एकदम से 1.34 पर पहुँच गई।
अब देखिए मास्टर ऑफ साइंस में जनरल कैटेगरी 0.9 परसेंट में थी, मास्टर ऑफ आर्ट्स में 0.9 परसेंट थी, लेकिन जब टेक्नोलॉजी की बात आती है मास्टर ऑफ टेक्नोलॉजी तो जनरल या अदर कैटेगरीज में एकदम से ग्रोथ होती है 1.34। Master of business administration MBA जिसका बहुत बोलबाला है, एससी का परसेंटेज बहुत गिर गया 0.79 परसेंट, एसटी तो बहुत डाउन फॉल आया 0.36 परसेंट। जो मास्टर ऑफ आर्ट्स एमए में 1.51 था एसटी का पॉपुलेशन परसेंटेज, वो master of business administration MBA में घट के 0.6 परसेंट हो गया। ओबीसी वृद्धि हुई 1.34 और इसके बाद आप देखिए जनरल कैटेगरी नहीं, थोड़ा गलती हो गई, ओबीसी में 1 परसेंट आया है और जनरल या अदर्स कैटेगरी में 1.13 परसेंट। ये बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन एमबीए की बात है। एक और स्ट्रीम है master of computer application, SC point six percent, S T point three eight percent, other backward class OBC ये पॉइंट नाइन सेवन परसेंट और general category one point one nine percent. Doctor of medicine SC का बहुत कम परसेंट है, पॉइंट फाइव सिक्स है, S T point five nine है, आपके ओबीसी 1.49 ये वृद्धि हुई है, 1.49 हुई है और जनरल जो है 1.49 डॉक्टर ऑफ मेडिसिन में वृद्धि आई है। ये आप देखिए, अगर हम देखें statistics wise master of arts में जनरल कैटेगरी का परसेंटेज 0.9 है और वहीं डॉक्टर ऑफ मेडिसिन में 1.49 और एससी का देखिए मास्टर ऑफ आर्ट्स में एससी 1.22 है और डॉक्टर ऑफ मेडिसिन में 0.56, मतलब डिक्रीज हुई है। एसटी जो है मास्टर ऑफ आर्ट्स में 1.51 परसेंट है, सबसे हाईएस्ट है, और वो घट के आ जाते हैं यहाँ पे डॉक्टर ऑफ मेडिसिन में 0.59। तो ये एक यहाँ विषमता है सामाजिक वर्गों में शिक्षा के हिसाब से कि हमारे शिक्षा जगत में जो आर्ट्स की स्ट्रीम है उसमें एस सी एस टी का परसेंटेज ज़्यादा है, लेकिन टेक्नोलॉजी, एमबीए और डॉक्टर में उनका परसेंटेज क्या अपर कास्ट इसमें बढ़ रहे हैं, इसलिए वो ज़्यादा। एक और चीज़ हम आपसे फिर एक मुद्दे पे और बात करते हैं, इक्वालिटी की अपॉर्चुनिटी, अवसर की समानता। आज भी अगर कानूनी रूप पे देखा जाए तो वास्तविकता में हम देखेंगे तो समानता, अवसरों की समानता नहीं है। शिक्षा के आधार पे हम देखते हैं, ये भी हमारे यहाँ की जो जनगणना थी 2011 की, उस जनगणना के आंकड़े बताते हैं कि लिटरेसी जो है वो एक अवसर क्या-क्या देती है, समानता का अवसर कैसे, अवसर कैसे मिलते हैं, समानता के अवसर किसको मिल रहे हैं, ये हम जनगणना के आधार पर बताते हैं। तो जनगणना के आंकड़े जो परसेंटेज में हैं मेल फीमेल में, तो स्त्री पुरुष हमारे यहाँ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है, उसको आप देखिए कितना अंतर हमने आज़ादी के 75 साल में बांटा है।
उन्नीस सौ इक्यावन की जो जनगणना है, आज़ादी के बाद की पहली जनगणना, उसमें महिलाओं का परसेंटेज जो है साक्षरता में 8.86 परसेंट है। उन्नीस सौ इकसठ में बढ़ के पंद्रह दशमलव तीन पाँच परसेंट हुआ, इकहत्तर में इक्कीस दशमलव नौ सात परसेंट हुआ, उन्नीस सौ इक्यासी में उनतीस, twenty nine point seven five percent, उन्नीस सौ इक्यानवे में thirty nine point two nine percent, दो हज़ार एक में तिरपन दशमलव छः सात परसेंट और दो हज़ार ग्यारह में पैंसठ दशमलव चार छः। दो हज़ार ग्यारह इसलिए कि दो हज़ार इक्कीस की जनगणना आंकड़े नहीं है, हुई नहीं। अब मेल में अपन देखते हैं पुरुषों में, उन्नीस सौ इक्यावन में पुरुषों की जो साक्षरता थी सत्ताईस दशमलव एक छः परसेंट थी, जो इकसठ में बढ़ के चालीस दशमलव चार हुई, इकहत्तर में पैंतालीस दशमलव नौ पाँच, इक्यासी में छप्पन दशमलव तीन सात, इक्यानवे में चौंसठ दशमलव एक तीन, दो हज़ार एक में पचहत्तर दशमलव दो छः और दो हज़ार ग्यारह में बयासी दशमलव एक चार। संख्यात्मक रूप से आंकड़े बहुत अच्छे हैं कि पुरुषों की साक्षरता बयासी दशमलव एक चार है दो हज़ार ग्यारह में, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में सत्ताईस दशमलव एक छः थी, मतलब तिगुनी हो गई। और महिलाओं की साक्षरता आठ दशमलव आठ छः परसेंट जो थी उन्नीस सौ इक्यावन में, वो बढ़ के एकदम से पैंसठ दशमलव चार छः हो गई दो हज़ार ग्यारह में। ये फिर भी आप देखिए महिला पुरुष में गैप है अभी भी। पुरुषों की साक्षरता बयासी दशमलव एक चार है, महिलाओं की पैंसठ दशमलव चार छः, मतलब सोलह दशमलव छः आठ परसेंट कम है 2011 में। वही परसेंटेज आप देखिए लगभग वही था, उन्नीस सौ इक्यावन में सत्ताईस दशमलव एक छः परसेंट पुरुष थे साक्षरता और आठ दशमलव आठ छः, अर्थात वहाँ पे अठारह दशमलव तीन परसेंट का गैप था और अभी सोलह से हम दो परसेंट ही कमी कर पाए हैं। ये एक देखिए आज भी क्या है, बीस परसेंट इंडियंस जो है वो खाली लिख पढ़ पा पाते हैं। ये हमारे लिए कि बहुत बीस परसेंट से भी कम आदमी हैं हमारे यहाँ टोटल आबादी में जो कि खाली लिखना पढ़ना जानते हैं, पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं। 2.63 लाख स्टूडेंट जो हैं एनरोल्ड होते हैं हायर एजुकेशन में उन्नीस सौ पचास इक्यावन में। उन्नीस सौ पचास इक्यावन में हायर एजुकेशन में एनरोलमेंट जो था 2.63 परसेंट था, लेकिन उन्नीस सौ इक्यावन में 8.9 की तुलना में सत्ताईस दशमलव एक परसेंट पुरुष थे। बहुत अं-, बड़ा अंतर है जो कि अभी भी आपको बता रहा है कि कहीं ना कहीं शिक्षा से हमारे यहाँ असमानताएं हम बढ़ाते जा रहे हैं। महिला पुरुष में एक बड़ा गैप है, उसकी हम पूर्ति नहीं कर पा रहे क्योंकि सत्ताईस दशमलव एक छः परसेंट से बयासी दशमलव तीन चार परसेंट पुरुष आए, लेकिन महिलाएँ आठ दशमलव आठ छः परसेंट से पैंसठ ही आ पाई। एक गैप चल रहा है। एक और मुद्दे पे हम बात करते हैं, ये ये सर्वे 2019 का youth survey, time youth survey company ने करा था 2019 का सर्वे, ये बताता हाउस होल्ड एक्टिविटीज की बात कर रहा है। इस ग्रुप के हिसाब से हाउस होल्ड एक्टिविटीज की बात कर रहा है कि आप इसमें देखेंगे इसका भी अंतर है। सामाजिक समानता के जो एक अंतिम मुद्दे की बात कर रहा हूँ, आज भी आज़ादी के 75 साल बाद भी हम पितृसत्तात्मक व्यवस्था से स्वतंत्र होने की खोज में लगे हुए हैं। जबकि हमने आज़ादी के समय बात हुई थी कि अभी हमारी राजनीतिक स्वतंत्रता प्रारंभ हुई है। जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था विश्व सो रहा है और आज भारत जाग रहा है जीवन और आज़ादी के लिए। लेकिन आज भी जवाहरलाल नेहरू के वही शब्द हैं कि आज 75 साल हो रहे हैं हमको, लेकिन हम पूरा विश्व सो रहा है, लेकिन भारत अभी भी जाग रहा है अपनी जीवन और आज़ादी के लिए। देखिए, पितृसत्तात्मक सत्ता और मातृसत्तात्मक सत्ता हम सभी जानते हैं, पितृपक्ष का प्रभाव अभी भी है, जेंडर गैप आज भी है। पितृसत्तात्मक व्यवस्था के कारण अंतर क्या आया है, इसके एक सर्वे हुआ है, टाइम यूथ सर्वे, जिसने 2019 में किया था। उसने बताया कि एज ग्रुप 6 से जो 14 वर्ष का है एज ग्रुप, इसमें काम के जो घरेलू कामकाज और जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है या जिम्मेदारियाँ हैं, उसमें देखिए आप पार्टिसिपेशन क्या है, महिला पुरुष के, महिला पुरुष और के पार्टिसिपेशन की बात। 6 से 14 वर्ष के आयु समूह में जो घर के काम है उनमें महिलाओं की भागीदारी या कन्याओं की भागीदारी 30.8% है, पुरुषों को सिर्फ 10.5%। घरेलू कामों में भागीदारी की बात हो रही है। 15 से 24 आयु वर्ग में 244.3% महिला और 24.9%, एक लंबा गैप। 25 से 34 आयु वर्ग में आते हैं तो पुरुषों की संख्या थोड़ी बढ़ के 47.1 है, लेकिन महिलाओं की forty four hundred nineteen point four, पैंतीस से चौवालीस में 46.5 पुरुषों का और 366.8% महिलाओं का। 45 से चौवन वर्ष में 40.4% पुरुष और 317.1% महिलाएँ। वहीं 55 से चौंसठ आयु वर्ग में सैंतालीस दशमलव तीन, forty seven point three percent पुरुष और 272.1% महिलाएँ। पैंसठ प्लस में जब हम आते हैं तो 47.5% महिलाएँ आती हैं और 179.9% पुरुष आते हैं। ये एक परसेंटेज देखिए, इसके हिसाब से उन्होंने बताया कि डिफरेंस आज भी है। जो हम देखते हैं ना वर्क के लिए, एक बहुत बड़ा गैप है कि महिलाओं को अभी भी उतनी प्राथमिकता नहीं दी जा रही है। हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ में तो उनको जो है सर्वे करा है ना पर डे उनके हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ में, लेकिन बाहरी कामों में उनको इन्वॉल्वमेंट नहीं है। जबकि पुरुषों को बाहरी कामों में इन्वॉल्वमेंट है, हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ में उनका परसेंटेज एज ग्रुप वाइज जो है 10.5 से पैंसठ प्लस में 47.5 परसेंट ही आ पाता है, जबकि महिलाओं का जो है वो बढ़ता ही जा रहा है। मतलब महिलाएँ घर के अंदर, घर के काम में, घर की जिम्मेदारियाँ, उनकी हाउस होल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी मेकिंग जो है ये उनके लिए है, लेकिन पुरुषों को इससे दूर रखा गया है। बाकी चीज़ों में पुरुषों को फ्रीडम मिला हुआ है। तो ये जो पितृसत्तात्मक जो प्रभाव है, पितृसत्तात्मक खोज कर रहे हैं फ्रीडम की, पितृसत्तात्मक स्वतंत्रता की खोज, ये भी एक महत्वपूर्ण फिगर है, एक की फैक्टर है जिससे कि भारत आज भी जूझ रहा है। तो छह मुद्दों पे जो चर्चा की है टाइम्स ऑफ इंडिया ने कि कास्ट वाइज अगर हम देखते हैं तो वो देखिए अंतर है। दूसरी चीज, लोकसभा के जो हमारे यहाँ आम जनता और लोकसभा के जो सांसद हैं, हमारे जनप्रतिनिधि हैं, देखिए करोड़पति जो हैं वो ज़्यादा सक्सेस होते हैं, जो करोड़पति नहीं वो कम सक्सेस होते हैं। वहीं कम्युनिटी वाइज अगर हम देखते हैं, अपर कास्ट और अदर कास्ट में काफ़ी गैप है, पॉलिटिकल इक्वालिटी में अभी भी अंतर है। दूसरी चीज़ अगर अब आप देखते हैं जीडीपी की प्रोग्रेस हमारी घटती जा रही है, कोई बहुत अच्छी प्रोग्रेस नहीं है। सेंसस में जो जनगणना में जो आता है, आपके जनगणना के आंकड़े बताते हैं, लिटरेसी में मेल फीमेल में आज भी एक लंबा गैप है। सोशल ग्रुप के हिसाब से अगर आप देखें तो एजुकेशन में आर्ट्स के जो है पीजी क्लासेस में एमए और डॉक्टर ऑफ मेडिसिन में आप देखेंगे सोशल ग्रुप में एससी एसटी काफ़ी कम है, जनरल कैटेगरी अदर कैटेगरी काफ़ी आगे है। वहीं हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ में अगर आप देखते हैं पुरुषों की संख्या कम है, उनके काम करने के घंटे कम है, महिलाओं के ज़्यादा है। तो ये एक बहुत बड़ा गैप है जो कि बता रहा है कि आज भी हम विश्वास और प्रारब्ध से दूर हैं। एक व्यक्ति एक वोट और एक मूल, मतलब समाज में ये समानता के अंबेडकर ने जो अवधारणा रखी थी, एक व्यक्ति एक वोट एक मूल, मतलब एक व्यक्ति सब जगह बराबर होगा, मूल्यों के आधार पे, आप वोट के आधार पे उसका समान परिप्रेक्ष्य होगा। लेकिन इन छह मुद्दों पे अगर आप देखें, छह कैटेगरी जो की फैक्टर हैं, जो की बिंदु हैं, इनमें कहीं ना कहीं भी एक भी समानता नहीं है, सब असमानता की ओर बढ़ रहे हैं, जो बता रहे हैं कि 75 साल के हमारे अमृत महोत्सव हम जो बना रहे हैं वो बेईमानी है, जिसमें हमको अगर इन 75 साल में हमने इतना गैप रखा है तो हमें जल्दी इस गैप को पाटना पड़ेगा, तभी समानता हमारे आ पाएगी और हम एक हो पाएंगे। जिसके लिए संविधान कहता है कि संविधान में सभी एक हैं, सब बराबर हैं, सबके साथ समान व्यवहार होना चाहिए। लेकिन अभी भी हमारे यहाँ समान व्यवहार, समान वार्तालाप नहीं हो पा रहा है। समानता बढ़ती जा रही है, असमानता की खाई बढ़ रही है, समानता काफ़ी पीछे। मेरे चैनल को आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही आपको नए नए मुद्दे पे मैं आपसे चर्चा करूँगा।